ओम शांति। आज हम समझने वाले हैं निश्चय और विश्वास के बारे में। निश्चय क्या होता है, एक कहानी से हम समझने की कोशिश करते हैं। एक बारी एक व्यक्ति था, बहुत अच्छा हुनर दिखाता था। वो क्या करता था कि दो लकड़ियाँ लगाता था, उस पर रस्सी बांधता था और उस पर वो बाइक चलाता था। तो इतना काबिल था कि जहाँ पर भी वो अपना शो करता था, सब लोग बहुत खुश होते थे। ऐसे ही एक बार एक जगह पर वो शो कर रहा था। ऐसे लकड़ियाँ बंधी हुई थी, उस पर रस्सी लगाई हुई थी और फिर उसने एक बाइक ली। बाइक पर वो बैठा और धीरे से उसने बाइक को उस रस्सी पर चलाया। धीरे धीरे रस्सी पर चलाते हुए बीच रस्सी पर आकर के उसने बाइक को रोक दिया। उसके पास एक पर्स लटका हुआ था। उसने उस पर्स में से एक सैंडविच निकाली और रस्सी पर बैलेंस करते हुए सैंडविच को खाया। सब लोग देख रहे थे। इतना आश्चर्यजनक ये दृश्य था कि सब देख कर के हैरान रह गए कि कोई व्यक्ति बैलेंस के साथ रस्सी पर कैसे खड़ा रह सकता है और वो भी बैठे-बैठे आराम से सैंडविच खा रहा है। सबने बहुत तालियां बजाई, सब देख कर के खुश हो गए। सैंडविच ख़त्म हुई, वो व्यक्ति अपनी बाइक लेकर रस्सी पर से नीचे आ गया। ऐसा उसने तीन से चार बारी करके दिखाया। उसके बाद उसने फिर से एक दूसरा हुनर दिखाया। वो क्या था कि उसने बाइक ली, बाइक पर आगे वो बैठा था और पीछे उसने अपने एक दोस्त को बिठाया। अब दो सवारी रस्सी पर चली। बीच रस्सी में वापस से बैलेंस के साथ बाइक को रोका और वापस उसने अपना पर्स खोला। पर्स में से उसने दो सैंडविच निकाली, एक खुद ली, एक अपने दोस्त को दी। दोनों ही बड़े आराम से मज़े से वो सैंडविच खा रहे थे। अब लोग तो इतने खुश हो गए कि जोर-जोर से ताली लगाने लगे। सैंडविच ख़त्म हुई और फिर वो व्यक्ति धीरे से बाइक लेकर के नीचे आ गया। ये हुनर भी उसने तीन से चार बारी दिखाया। फिर उसने जो ऑडियंस थी, पब्लिक थी, उनको एक क्वेश्चन किया, आपको लगता है कि मैं ये हुनर और पाँच छः बारी दिखा सकता हूँ? तो सब बोले, हाँ क्यों नहीं, आपने दिखाया है और आप और भी दिखा सकते हैं। वो व्यक्ति बोला, क्या आपको मेरे पर विश्वास है?
सबने बोला, हाँ हाँ, हमको आप पे विश्वास है। उसने बोला, मैं फिर से आपको यही क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि क्या आपको मेरे पे विश्वास है? सबने बोला, हाँ, हमें विश्वास है, आप ये कर सकते हैं। उसने बोला कि अगर आपको मेरे पे विश्वास है तो बताइए, आप में से कौन होगा जो आएगा और मेरे पीछे बैठेगा? तो फिर तो सब हंसने लगे, कोई नहीं आएगा। व्यक्ति ने बोला, आप लोग मुझे मानते हो लेकिन विश्वास नहीं है। दोस्तों, कहानी छोटी है लेकिन बात बहुत बड़ी है। अगर विश्वास होता तो पीछे जाकर के बैठ जाते थे। ये कहानी हमें ये सिखाती है कि हम ईश्वर को मानते ज़रूर है, लेकिन हम चेक करेंगे कि क्या हमें उस पर विश्वास है। अगर विश्वास होता था तो ईश्वर के बताए हुए रास्ते पर ज़रूर चलने लगते थे। कभी भी कोई भी प्रकार का विचार या संकल्प हमारे मन में नहीं आता था कि पता नहीं भगवान हमें मदद करेंगे या नहीं, होगा या नहीं, क्योंकि हम ईश्वर पर विश्वास करते और वो हमें ज़रूर मदद करेगा, उस निश्चय से चलते थे। तो इसी कहानी के साथ ओम शांति।